नमस्कार मैर्श रमहता और आप देख रहे हैं एमजी मीरिया नियूज राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी चीफ शरत पवार ने महारास में विपक्ष को एक जुट रखने के लिए हुंकार भरी है उन्होंने कहा है कि अगर उनकी पार्टी एंसीपी के साथ ही कॉंग्रे सरकार के साथ जुणना मुश्किल है पिछली सरकारों को याद करते हुए पवार ने कहा कि पहले की सरकारों में प्राचीन कला संसुईती सहित्य और इतिहास के सरक्षन में काफी मदद की जिसका रिक्रम में पवार ने ये सभी बाते कही उनमें सिफशेना प्रमुक उठव ठाकरे और वरिस्ट कॉंग्रस नहीं था बालसाइब ठाकरे भी मंच पर मौझूद थे पवार ने आगे कहा कि वर्तमान राजे सरकार के साथ जुणना मुश्किल है लेकिन कुछ समधान जरूर निकलेगा बता दें कि दो जुलाई को अजीद पवार ने एंसीपी से विद द्रो के बाद ये पहली बार है जब M.V.A के तीन सहियोगी एक मंच पर मौझूद रहें कारे क्रम के दोरान पवार ने कहा था कि येश्वन्त रावत चोहान प्रतिस्थान किताब विप्रकाशित करने वाले सम्मू राजवारे इतिहास संशोधक मंदल को 50 लाख रुपे बता दे कि पवार येश्वन्त रावत चोहान प्रतिस्थान के प्रमुक हैं वहीं आपको बताते चलें कि अजीद पवार ने बगावत के बाद शरत पवार से मुलाकात भी की थी इसके बाद ही शरत पवार गुट के विधायक बेचैन नजर आये थे विधायक प्रदेश अध्यक जयंत पार्टिल से अजीद पवार और बागी विधायकों के बारे में जल से जल्द रुख स्पस्थ करने को कह चुके हैं उन्होंने इस मुद्दे पर एंसीबी प्रमुक शरत पवार की लंबे समय तक चुपिक को लेकर भी नाराज की व्यक्स की थी अजीद ने शरत पवार को अपना नेता बनाने और बीचेपी के साथ हाथ मिलाने के लिए मनाने की कोशिश की थी उनकी पहरी मुलाकात एक बहुत परिचित घटना थी जब वहें उनकी पत्नी सुनेत रहों और बेटे पार्ट के साथ शरत पवार के निवास सिल्वर ओग गए थे उस ज़रान के बाद अजीत पवार ने अपने निवास निवक्त मंत्रियों और समर्टक विधायगों के साथ शरत पवार से मुलाकात भी की थी मेरे साथ बस इतना ही देखते रही है MGMedia News